अगर आपके जीवन में कुछ ऐसी परेशानियां हैं जिनसे निजात पाने का उपाय आप लंबे वक्त से तलाश कर रहे हैं तो आपको भी कपूर की मदद लेनी चाहिए। कपूर का रंग सफ़ेद होता है और वह सुगंधित भी होता है। ऐसे में कपूर शुक्र ग्रह का प्रतिनिधित्व करता है। आपको बता दें कि नवग्रहों में सबसे ज़्यादा सुंदर, विलासी और धनवान ग्रह का दर्जा शुक्र ग्रह को ही प्राप्त है। ऐसे में अगर आपकी कुंडली में शुक्र कमज़ोर है तो आपके जीवन में एक साथ कई संकट आ सकते हैं। आप अपने जीवन में आ रही परेशानियों को दूर करने के लिए कपूर के कुछ आसान उपाय भी कर सकते हैं। जीवन में अगर आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है या फिर मान सम्मान में कमी, वैवाहिक जीवन में कलेश, नौकरी में परेशानी आ रही है तो समझ जाए कि आपकी कुंडली में शुक्र ग्रह पीड़ित है। शुक्र ग्रह को सबसे ज़्यादा आकर्षित, सुंदर और सुगंधित चीज़ें करती हैं। इस ग्रह का रंग सफ़ेद और चमकीला होता है, इसलिए कपूर भी शुक्र ग्रह को प्रिय है। कपूर का इस्तेमाल करके आप कमज़ोर शुक्र ग्रह को मजबूत बना सकते हैं। अगर आपको लगता है कि परिवार के किसी सदस्य को नज़र लग गई है और इस वजह से उसकी सेहत, तरक्की और सौंदर्य पर असर पड़ रहा है तो आपको सात कपूर को सिर के ऊपर से सीधी और उल्टी दिशा में सात बार घुमाना चाहिए। इसके बाद रात के वक्त चौराहे पर जाकर उन सभी कपूर को जला कर रख दें। इसके बाद पीछे मुड़कर ना देखें। घर में परिवार के सदस्यों के बीच कलेश हो रहा है या फिर अशांति फैली हुई है तो आप यहाँ भी कपूर की मदद से नकारात्मक शक्तियों को दूर भगा सकते हैं। इसके लिए आपको घर के मंदिर में सुबह शाम नियमित कपूर का दीपक जलाकर रखना चाहिए। अगर बहुत समय से जीवन साथी की तलाश कर रहे हैं और अच्छा रिश्ता आने के बाद भी बात नहीं बन रही है तो शुक्रवार के दिन माता संतोषी की आराधना करें और कपूर से उनकी आरती करें। नौकरी या कार्यस्थल में आप किसी भी प्रकार की समस्या का सामना कर रहे हैं तो कपूर को एक रुमाल में बांधकर अपनी वर्क डेस्क के पास रख लें। ऐसा करने से कपूर अपनी सकारात्मक ऊर्जा से आसपास का माहौल भी सकारात्मक बना देगा। अगर आपकी सेहत लंबे वक्त से खराब चल रही है तो आप नियमित सुबह से लेकर शाम तक कपूर को एक कपड़े में बांधकर अपने पास रखें और जब भी मौका मिले उसे सूंघ लें। ऐसा करने से आपकी सेहत पर अच्छा प्रभाव पड़ेगा। आप रात में सोते वक्त अपने तकिए के नीचे भी कपूर रख सकती हैं। ऐसा करने से भी आपको लाभ मिलेगा। गुलाब के फूल में कपूर का टुकड़ा रखकर शाम के समय फूल में एक कपूर जला दें और फूल को देवी दुर्गा को चढ़ा दें। इससे आपको अचानक धन की प्राप्ति होगी और आपका रुका हुआ धन भी मिल जाएगा। यह कार्य आप कभी भी शुरू करके कम से कम तैंतालीस दिनों तक जरूर करें। यदि आप घर में कपूर जलाते हैं तो आपका पित्तदोष खत्म हो जाता है। घर में रोजाना तीन बार सुबह, शाम और रात के वक्त घी में भिगोया हुआ कपूर जलाने से पित्तदोष में शांति मिलती है। ऐसी ही अच्छी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।